Episode 4 की शुरुआत में दिखाया जाता है तेस्योंग अपने रूम में सो रहा होता है। हेबम उसे उठाने के लिए आता है। वो कहता है, जब मैं दरवाज़ा खोलता तो वो बेड से कूद जाता था, लेकिन अब वो हिलता भी नहीं। लगता है अब वो मेरे साथ ज़्यादा कंफर्टेबल फील करता है। फिर तेसंग को जगाने लगता है। उसे हाथ पकड़ के उठाने जाता है तो तेसंग उसे अपनी तरफ खींच लेता है और कहता है, 5 मिनट्स और। हेबम कहता है, ठीक है, सिर्फ 5 मिनट्स। हेबम तेस्योंग के इतना करीब होने की वजह से उसका हार्ट बीट फास्ट हो जाता है। वो सोचता है मेरे साथ क्या हो रहा है। फिर तेस्योंग से कहता है टाइम हो गया है। तेस्योंग उसे हग कर लेता है और कहता है अभी नहीं, और हेबम को भी ये अच्छा लगता है। फिर तेस्योंग की मॉम यानी मिस हा और हेबम रास्ते से जा रहे होते हैं। मिस हा कहती है तुम्हारा सपना क्या है हेबम, जो तुम करना चाहते हो? जैसे कि क्या तुमने सोचा है तुम किस तरह से अपनी जिंदगी जीना चाहते हो? हेबम कहता है नहीं, मैं अभी जो सोच रहा हूँ कि मैं कॉलेज जाना चाहता हूँ दूसरों की तरह और इंडिपेंडेंट होना चाहता हूँ। मिस हा कहती है इंडिपेंडेंट? हेबम कहता है हाँ। मिस हा कहती है तो जब तुम्हारा कॉलेज स्टार्ट होगा तुम अलग रहने वाले हो? हेबम कहता है हाँ, मेरा यही प्लान है। मिस हा कहती है हाँ, मैंने भी ऐसी ही की थी। हेबम कहता है मैम आई होप आप मेरे बाहर रहने की प्लान से अपसेट नहीं है। मिस हा कहती है बिल्कुल भी नहीं, ये नेचुरल है। हेबम कहता है मैं उन सब चीज़ों के लिए आभारी हूँ जो आपने मेरे लिए किया। मिस हा कहती है ये बोलने के लिए थैंक्स, लेकिन तुम ये मदर्स डे के लिए सेव करके क्यों नहीं रखा? हेबम कहता है सॉरी, मैं आपको अनकंफर्टेबल नहीं करना चाहता था। मिस हा कहती है इतना सीरियस होने की ज़रूरत नहीं है, मुझे ऑकवर्ड लगता है। हेबम कहता है मैम आपने मुझे अपने पास रखने का फैसला क्यों किया? तब फ्लैशबैक का सीन दिखाया जाता है। हेबम और तेसोंग पार्क में खेल रहे होते हैं। हेबम की मॉम कहती है मैं ये सुनिश्चित करने के लिए हर संभव प्रयास करूंगी कि हेबम अनाथ ना हो जाए। कहानी प्रेजेंट में आती है। मिस हा कहती है तुम्हारी मॉम हमेशा कहती थी वो नहीं चाहती कि तुम उसकी तरह अनाथ हो जाओ, ये जैसे उसकी प्रार्थना थी। फिर हेबम का हाथ पकड़ के कहती है तुम जो भी हो, तुम जो भी करो, मैं सिर्फ तुम्हें खुश देखना चाहती हूँ, और जब तुम कोई डिसीजन लोगे तो मुझे या तेस्योंग को उसमें नहीं रखोगे। खुद को संजोना और ऐसा डिसीजन लेना जिससे तुम्हें खुशी मिले, मुझे प्रॉमिस करो। और हेबम प्रॉमिस करता है। फिर वो लोग घर पे आते हैं। तब तेस्योंग निकल रहा था। वो कहता है आप लोग कहाँ थे? मिस हा कहती है हम लोग डेट पे गए थे, और वहाँ से चली जाती है। तेस्योंग कहता है नेक्स्ट टाइम मुझे तुम्हें बाहर ले जाने देना। हेबम कहता है मुझे या मैम को? तेस्योंग कहता है तुम्हें। हेबम कहता है तुम कहाँ जा रहे हो? तेस्योंग कहता है मेरा डेट है, क्या मैं तुम्हारे लिए कुछ लाऊं?
हेबम कहता है, हाँ, कुछ डिलीशियस। तेसियोंग उसके बालों को मेसी कर देता है। हेबम कहता है, मुझे अपने छोटे भाई की तरह ट्रीट मत करो, मेरा बर्थडे तुमसे पहले है। तेसियोंग कहता है, ऐसा है क्या बड़े भाई? हेबम कहता है, हाँ छोटे भाई, जाओ अभी। तेसियोंग चला जाता है। फिर सेरी और योंग ही बात कर रहे होते हैं। वहाँ पे तेसियोंग आता है। वो मूवी टिकट के लिए पैसा देने जाता है तो वो देखता है वो अपना पर्स लाना भूल गया। वो हेबम को कॉल करता है और कहता है, देखो ना, मैं अपना वॉलेट घर पे छोड़ आया क्या? हेबम कहता है, जरूर। वो देखता है तो वॉलेट डाइनिंग टेबल पे पड़ा था। वो तेसियोंग को बोलता है तो तेसियोंग कहता है, उसे छूना मत, मुझे सिर्फ जानना था कि वो वहाँ पे है या नहीं, प्लीज मेरी वॉलेट मत छूना। हेबम कहता है, ठीक है। तेसियोंग कॉल कट कर देता है और उन लोगों से कहता है, मुझे घर जाना होगा। फिर वो घर आता है और हेबम से पूछता है, मेरा वॉलेट कहाँ है? हेबम कहता है, डाइनिंग टेबल पे। तेसियोंग वॉलेट लेता है और पूछता है, तुमने मेरा वॉलेट खोला तो नहीं? हेबम कहता है, मैंने इसे टच भी नहीं किया, खोल के चेक कर लो। तेसियोंग कहता है, मेरा वो मतलब नहीं था और ये तुम्हारे लिए, और उसे एक बॉक्स देता है। हेबम कहता है, तुम्हारे पास तो वॉलेट नहीं था। तेसियोंग कहता है, मैंने कुछ पैसे उधार लिए। हेबम कहता है, तुम्हें मेरे लिए कुछ लाने की जरूरत नहीं थी। तेसियोंग वहाँ से चला जाता है। फिर तेसियोंग अपने रूम में बैठ के वॉलेट को खोल के उसके और हेबम की बचपन की तस्वीर देखता है और उन दोनों की पहली मुलाकात याद करता है। हेबम ने कहा था, अब हम फ्रेंड्स हैं, और वो सोचता है, मेरे पेरेंट्स एक साथ नहीं थे, इसीलिए मुझे हमेशा पिन किया जाता था और तुम मेरे पहले फ्रेंड थे, मैं तुम्हें उसी दिन से पसंद करता हूँ हेबम। फिर हेबम उसके डोर पे नॉक करता है। तेसियोंग जाके डोर ओपन करता है तो हेबम कहता है, डिनर रेडी है। तेसियोंग उसे हग कर लेता है। हेबम पूछता है, सब ठीक है? तेसियोंग कहता है, मुझे एक पल ऐसे ही रहने दो, और ये सीन यहीं पे कट हो जाती है। फिर नेक्स्ट डे मॉर्निंग उन दोनों को स्कूल में दिखाया जाता है। वो दोनों जा रहे होते हैं, तभी वहाँ पे नामजिया और योंग ही आते हैं। नामजिया कहती है, क्या तुम दोनों इंटेंशनली हमें अवॉइड कर रहे हो? हेबम कहता है, नहीं। तेसियोंग कहता है, हम डेट पे जा रहे हैं। नामजिया कहती है, तो तुम हमें डीच करने की कोशिश कर रहे हो। फिर वो लोग बाई बोल के चले जाते हैं। नेक्स्ट सीन में दिखाया जाता है तेसियोंग नहा रहा होता है, लेकिन डोर लॉक नहीं किया। हेबम डोर ओपन कर देता है। दोनों एक दूसरे को देखते हैं और हेबम वहाँ से चला जाता है। वो अपने रूम में जाके डोर लॉक कर देता है और सोचता है, मुझे लगता है मैं तुम्हारे आसपास बहुत कंफर्टेबल फील करता हूँ। फिर हेबम फ्लावर शॉप में काम कर रहा होता है, तभी उसके फोन पे तेसियोंग के बर्थडे का नोटिफिकेशन आता है। उसकी बॉस कहती है, एक ऐसा गिफ्ट लो जो वो पर्सन चाहता है, वैसा नहीं जैसा तुम चाहते हो। हेबम कहता है, क्या? उसकी बॉस कहती है, तुम बड़े हो गए हो, तुम सब जानते हो।
फिर दोनों को स्कूल में दिखाया जाता है। हेबम कहता है, तेसियोंग तुम्हें अपने बर्थडे में क्या चाहिए? तेसियोंग कहता है, तुम। फिर हेबम अपने रूम में सोच रहा होता है। उसने साफ-साफ कहा था तुम, उसका मतलब क्या था? फिर तेसियोंग उसे मैसेज करता है, क्या मैं तुम्हें बोल सकता हूँ मुझे बर्थडे के लिए क्या चाहिए? हेबम दौड़ के तेसियोंग के रूम में जाता है और तेसियोंग से पूछता है, कम ऑन बोलो ना तुम्हें बर्थडे के लिए क्या चाहिए? तुमने कहा था तुम जानते हो तुम्हें क्या चाहिए, क्या है वो? तेसियोंग कहता है, ये मेरा बर्थडे है, तुम मुझसे ज्यादा एक्साइटेड क्यों हो? हेबम कहता है, ऐसा है क्या, तो बोलो तुम्हें क्या चाहिए? तेसियोंग थोड़ा सोच के कहता है, चलो एक साथ ड्रिंक करते हैं। हेबम पूछता है, तुम एक साथ ड्रिंक करना चाहते हो, सिर्फ तुम और मैं? तेसियोंग कहता है, हाँ, तुम नहीं चाहते? हेबम कहता है, मैं चाहता हूँ। फिर तेसियोंग हेबम को एक बियर का कैन खोल के देता है और एक खुद लेता है। हेबम कहता है, क्या तुमने पहले अल्कोहल ट्राई किया है? तेसियोंग कहता है, नहीं, ये मेरा भी फर्स्ट टाइम है। फिर वो दोनों चीयर्स करते हैं और ड्रिंक करना स्टार्ट करते हैं। तेसियोंग कहता है, कैसा है, मुझे ये पसंद आया। हेबम कहता है, मुझे भी। फिर कहता है, क्या ये काफी है, मैं तुम्हें कुछ देना चाहता था जो तुम सच में चाहते हो। तेसियोंग कहता है, हाँ ये अच्छा है, हम दोनों ये पहली बार एक साथ ट्राई कर रहे हैं। फिर वो दोनों ड्रिंक करने लगते हैं और साथ में टाइम स्पेंड करते हैं and they look so cute together. और वो दोनों बहुत ज़्यादा ड्रिंक कर लिए होते हैं। हेबम एकदम ड्रंक हो जाता है। वो अचानक से इमोशनल हो गया और रो रहा होता है। तेसियोंग कहता है, हेबम क्या तुम ड्रंक हो? हेबम कहता है, मैं मॉम और डैड को मिस करता हूँ, मुझे दुख है कि मैं अकेला बच गया। तेसियोंग तुम मुझे नहीं छोड़ोगे है ना, तुम हमेशा मेरे लिए रहोगे है ना? फिर कहता है, I am sorry, आज तुम्हारा बर्थडे है, मुझे नशा हो गया है, मैं क्यों अपने पेरेंट्स के बारे में बात कर रहा हूँ, सॉरी मैं इतना नीच हूँ, मुझे पीना बंद कर देना चाहिए, भूल जाओ मैंने जो कहा। और अचानक से तेसियोंग उसे किस करता है और कहता है, मैं हमेशा तुम्हारे साथ रहूंगा। हेबम कहता है, क्या तुम मुझे प्रॉमिस कर सकते हो? तेसियोंग कहता है, हाँ मैं प्रॉमिस करता हूँ। और फिर से हेबम को किस करने लगता है और हेबम भी रिस्पॉन्स करता है और दोनों एक दूसरे को किस कर रहे होते हैं। और ये एपिसोड यहीं पे एंड हो जाता है। तो फिर मिलते हैं गाइस नेक्स्ट वीडियो में। बाय।